तो देखिए यहाँ पर हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। क्वेश्चंस क्या है, मेनली मैप है और जो Map Work है आपका बोर्ड एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा और मेनली तीन मार्क्स का या उससे ज़्यादा नंबर के भी ये मैप से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। यहाँ पर हम लोग मेनली हिस्ट्री के मैप जो class 10th में है वो यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो देख लेते हैं कौन-कौन से मैप्स हम लोग को यहाँ पर देखने हैं। तो मेनली इंडिया के मैप में ही पूरा फोकस रहेगा, वर्ल्ड के मैप से कोई मतलब नहीं है यहाँ पर। सबसे पहली चीज़ जो कहा गया है हम लोग के सिलेबस में वो है इंडियन नेशनल कांग्रेस के कुछ सेशंस जो इंपॉर्टेंट हैं। जैसे कलकत्ता का सेशन है, ये स्पेशल सेशन है, याद रखिएगा। ये 1920 का कैसा सेशन है, स्पेशल सेशन है। देखिए जो सेशंस होते थे कांग्रेस के वो मेनली कब होते थे, दिसंबर में होते थे, और जो दिसंबर से पहले हो जाते थे उनको क्या कहते थे, स्पेशल सेशन कहते थे। ठीक है, इसी तरीके से नागपुर का भी सेशन है वो दिसंबर 1920 में, मतलब ये स्पेशल नहीं था, ये नॉर्मल सेशन था। इसी तरीके से मद्रास का सेशन है 1927 का। ये मेन हमारे तीन कोर्स में दिए गए हैं। इसके अलावा सेकंड पॉइंट पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट सेंटर्स दिए गए हैं। इंडियन नेशनल मूवमेंट जो हुई है उसके कुछ इंपॉर्टेंट सेंटर्स हैं, जैसे चंपारण हो गया, खेदा हो गया, अहमदाबाद मिल वर्कर्स में जो मूवमेंट हुई थी वो हो गई, अमृतसर में जलियांवाला बाग इंसिडेंट हुआ था, ठीक है, तो उससे रिलेटेड यहाँ पर दिया गया है। और आखिरी हमारा दांडी मार्च जो कि कहाँ पर है, गुजरात में, तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की स्टार्टिंग यहीं से हुई थी। तो किसी भी तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो हम लोग एक एक करके देखते हैं कि क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा और कैसे हम लोग को ग्राफ पे प्लॉट करना है। ठीक है, तो सबसे पहला आपको देख, दिखाई पड़ रहा होगा, जैसे ए पॉइंट जो दिया गया, ये आपको दिया गया जो जगह है रेड से जो मार्क करी गई है कलकत्ता है। और कलकत्ता का जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन हुआ था वो कब हुआ था, 1920 में हुआ था, लेकिन सितंबर में हुआ है। तो आपसे पूछा जा सकता है ऐसे क्वेश्चन कि 1920 का कांग्रेस का स्पेशल सेशन कब हुआ, ठीक है, कहाँ पर हुआ स्पेशल सेशन। आपको मान लीजिए कहा जाए तो स्पेशल सेशन आपको कांग्रेस का क्या करना है, बताना है, उसको ग्राफ पे मतलब जो मैप है उस पर प्लॉट करना है। ठीक है, तो मैप पे, मैप पे आपको वेस्ट बंगाल दिखाई पड़ रहा है, वेस्ट बंगाल के बीचों बीच में आपको कलकत्ता दिखाई पड़ रहा है। यहाँ पर 1920 का कलकत्ता में स्पेशल सेशन हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का। ठीक है, तो पहला ये हो जाएगा। इसके बाद 1920 में भी फिर एक और सेशन हुआ है, ये स्पेशल सेशन नहीं है, जनरल सेशन है इंडियन नेशनल कांग्रेस का। ठीक है, तो ये आपसे जनरली मेनली ऐसे ही पूछा जाएगा कि 1920 का जो नागपुर सेशन है उसको आप प्लॉट करिए, तो नागपुर यहाँ पर है, महाराष्ट्र में है। इस पॉइंट को आप नागपुर पॉइंट प्लॉट कर सकते हैं, ठीक है, इंडिकेट कर सकते हैं और ये आपका आंसर हो जाएगा। इसी तरीके से 1927 का सेशन दिए पूछा जा सकता है कि 1927 का जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन है, ठीक है, आपको ये नहीं दिया जाएगा मद्रास सेशन, आपको ये दिया जाएगा कांग्रेस का 1927 का सेशन प्लॉट करिए। ठीक है, अब आपको ये पता होना चाहिए कि 1927 का जो सेशन है वो कहाँ पर हुआ है, मद्रास में हुआ है।
देखिए जब भी स्पेशल सेशन बोला जाएगा 1920 का तो यहाँ पर भी आपको ये नहीं दिया होगा कि ये कलकत्ता में है कहाँ पे, ये आपको समझना है कि स्पेशल सेशन कहाँ पे हुआ था, कलकत्ता में हुआ था। तो आपको यहाँ पर कलकत्ता प्लॉट करना पड़ेगा, ठीक है। नॉर्मल सेशन अगर 1920 का पूछा जाए तो आप नागपुर प्लॉट करेंगे। इसी तरीके से मान लीजिए आपसे कहा जाए 1927 का सेशन कहाँ हुआ तो आप इस मद्रास में उसको प्लॉट करेंगे। मद्रास कहाँ पर है, तो ये जो जगह है तमिलनाडु की है। तमिलनाडु में बिल्कुल आप देख सकते हैं नॉर्थ वेस्ट पे आपको मद्रास देखने को, नॉर्थ ईस्ट पे आपको मद्रास देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद आते हैं, इसके बाद देखते हैं क्या-क्या चीजें हैं। तो इसके बाद कुछ और छोटे-छोटे से पॉइंट्स हैं जो हम लोग को पढ़ने हैं। जैसे यहाँ पर आपसे कहा जाएगा जलियांवाला बाग मैसेकर, ठीक है, या मान लीजिए आपसे कहा जाए कि रॉलेट, रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट जो एक सभा चल रही थी, ठीक है, जिसमें एक बहुत बड़ा हादसा हो गया था, कह सकते हैं इंसिडेंट हुआ 13 अप्रैल 1919 को, ठीक है। तो 13 अप्रैल 1919 की जो घटना हुई है वो आपको प्लॉट करनी है कि कहाँ पर हुई। तो आपको ये थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि 13 अप्रैल 1919 को जो घटना हुई थी वो कौन सी हुई थी, तो वो हुई थी जलियांवाला बाग मैसेकर। और ये कहाँ पर हुआ था, अमृतसर में हुआ था। अमृतसर है कहाँ पे, तो अमृतसर है पंजाब में, ठीक है, याद रखिएगा यू इंडिया के पंजाब में है, पाकि क्योंकि दो पंजाब है, पाकिस्तान का पंजाब अलग है और इंडिया का पंजाब अलग है। तो यहाँ पर जो है ये आपका अमृतसर पड़ेगा, इसको आप यहाँ पर ऐसे प्लॉट कर सकते हैं। ये जो आपको जगह दिखाई पड़ रही है ये कौन सी है, ये आपका पंजाब है, ठीक है। इसके बाद आते हैं, इसके बाद देखिए क्या है, अमृतसर वाला हो गया, मतलब ये जलियांवाला बाग मैसेकर जो इंसिडेंट हुआ था उसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया, ठीक है। इसके बाद आते हैं जलियांवाला बाग के बाद चौरी चौरा केस। अब देखिए चौरी चौरा जो कांड हुआ था, इसी में ही गांधी जी ने क्या किया था, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को कॉल कॉल ऑफ कर दिया था। कॉल ऑफ का मतलब ये होता है बंद कर दिया था, स्टॉप कर दिया था। तो आपको ये क्वेश्चन में दिया जा सकता है कि गांधी जी ने जिस इंसिडेंट के बाद, ठीक है, जिस इंसिडेंट के बाद गांधी जी ने क्या कॉल ऑफ किया, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को कॉल ऑफ किया था जिस इंसिडेंट के बाद, उस इंसिडेंट की आप प्लेस लोकेट करिए। तो आपको ये समझना है कि किस इंसिडेंट के बाद कॉल ऑफ किया था। तो चौरी चौरा केस हुआ था, यहाँ पर मेनली जो इंडियंस थे उन्होंने जो पुलिस थाना था उसको जला दिया था, ठीक है, तो कहीं ना कहीं वायलेंस हो गया था। तो गांधी जी क्योंकि वायलेंस के खिलाफ थे तो इसीलिए गांधी जी ने क्या कर दिया था, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जो चल रहा था 1920 से उसको यहाँ पर समाप्त कर दिया था, ठीक है। आप लोग एक काम करिएगा कि इसकी डेट जरूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि 1922 में किस डेट को ये हुआ था, ठीक है। लेकिन चौरी चौरा है कहाँ पर, तो उत्तर प्रदेश में एक जिला है, एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है गोरखपुर, ठीक है। तो याद रखिएगा गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में है, G O R A K H P U R, Gorakhpur district में है एक जगह जिसका नाम है चौरी चौरा। तो चौरी चौरा केस इसीलिए उसको कहा जाता है, ठीक है। यहीं से जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट था उसको स्टॉप कर दिया था गांधी जी ने। इसके बाद आते हैं, इसका देखिए चंपारण, सबसे पहला जो गांधी जी का एक तरीके से मूवमेंट हुआ था वो कहाँ पर था, चंपारण में। चंपारण कहाँ पर है, चंपारण बिहार में है।
ठीक है, मेनली इंडिगो प्लांटर्स से रिलेटेड यहाँ पर प्रॉब्लम थी। तीन कथिया सिस्टम यहाँ पर चल रहा था। क्या चल रहा था? तीन कथिया सिस्टम चल रहा था। ठीक है, तीन कथिया का मतलब ये होता है कि थ्री बाई ट्वेंटी पार्ट जो होता था, जैसे मान लीजिए कोई भी किसान है तो उसके पास वन हेक्टेयर की जमीन है, ठीक है, तो वन हेक्टेयर की जमीन पे three by twenty part of one hectare में क्या करना होता था, उसको इंडिगो का प्लांटेशन जरूरी था जो उसको करना होता था। और इंडिगो प्लांटेशन से था क्या कि उसका पूरा जो फसल थी, पूरा जो खेत था वो बर्बाद हो जाता था और साथ ही साथ बहुत प्रॉब्लम्स भी होती थी, जिसकी वजह से यहाँ पर ये एक तरीके से मूवमेंट गांधी जी को करना पड़ा था। ठीक है, मतलब फोर्सफुली इनसे कहा जाता था कि थ्री बाई ट्वेंटी पार्ट पे आप इंडिगो उगाइए और हमको दीजिए। ठीक है, ये ब्रिटिशर मेनली कहते थे, इसीलिए यहाँ पर गांधी जी ने पहला अपना रिवोल्ट, मतलब ये कह सकते हैं मूवमेंट स्टार्ट किया था चंपारण पे। ठीक है, और चंपारण कहाँ पर है तो बिहार में है। ठीक है, इसके बाद आप थोड़ा सा गुजरात की तरफ आएंगे तो गुजरात में इन्होंने सबसे ज्यादा एक तरीके से मूवमेंट किए हैं गांधी जी ने। तो सबसे पहला, अब उसके बाद चंपारण के जस्ट बाद आप देखेंगे तो अहमदाबाद मिल वर्कर्स के लिए यहाँ पर एक मूवमेंट हुआ था जिसको कहते हैं अहमदाबाद मिल वर्कर्स। ठीक है, कॉटन मिल वर्कर्स थे यहाँ पर मेनली, ये अहमदाबाद जगह है। ठीक है, तो इसको भी प्लॉट करने को आ सकता है। यहाँ पर मिल वर्कर्स को बहुत सारी प्रॉब्लम थी, उनकी तनख्वाह नहीं बढ़ रही थी, महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, प्रॉब्लम्स बहुत सारा थी। तो इसके खिलाफ जो वहाँ के कर्मचारी थे वो आंदोलन पे बैठे गांधी जी के साथ, और बाद में इनकी तनख्वाह में थोड़ा बहुत इजाफा भी हो गया था। ठीक है, थोड़ा बहुत क्या, जो चाह रहे थे उससे थोड़ा बहुत कम था, लेकिन इजाफा हो गया था उनकी सैलरी में। यहाँ पर आते हैं खेदा में। अब देखिए खेदा भी इस जगह पे आपको देखने को मिलेगा, खेदा भी गुजरात में ही है, याद रखिएगा। कुछ बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि खेदा जो है बिहार में, बिहार में नहीं, खेदा कहाँ पर है, गुजरात में है। यहाँ पर भी जो पीजेंट्स थे उनको बहुत प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम मेनली इस प्रकार थी कि यहाँ पर फमीन आ गया था, ड्रॉट आ गए थे, जिसकी वजह से फसल में नुकसान हो चुका था। लेकिन जो सरकार थी, जो ब्रिटिश की गवर्नमेंट थी, वो टैक्स लिए पड़ी थी, लिए पड़ी थी, टैक्स इंक्रीज भी करे जा रही थी, जिसके खिलाफ गांधी जी ने क्या किया था, प्रोटेस्ट किया था, मूवमेंट किया था। तो खेदा जब आपको मार्क करने को आए तो इस पॉइंट पे आप खेदा मार्क कर देंगे। अहमदाबाद मिल वर्कर्स मार्क करने को आए तो इस जगह पे अहमदाबाद है, इसको आप मार्क कर देंगे। ठीक है, ये इस तरीके के हो गए। इसके बाद जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो स्टार्ट हुआ है वो कहाँ से स्टार्ट हुआ, डांडी से, इसीलिए इसको डांडी मार्च भी कहते हैं। कब स्टार्ट हुआ था, 1930 में स्टार्ट हुआ था, याद रखिएगा। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट 1920 में स्टार्ट हुआ, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट 1930 में स्टार्ट हुआ। दोनों की कम से कम ईयर आप याद रखिएगा, क्योंकि आपसे कह सकते हैं कि 1920 में जो मूवमेंट स्टार्ट हुई थी उस वो एंड जो हुई है, ठीक है, एंड किस एंड जो हुई नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, तो वो किस किस घटना के कारण हुई, तो वो चौरी चौरा के कारण हुई थी। ठीक है, लेकिन अगर मान लीजिए कहा जाए गांधी जी ने जो मास मूवमेंट स्टार्ट करी थी, ये मास मूवमेंट है, ठीक है। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट भी मास मूवमेंट थी और ये भी मास मूवमेंट है, मतलब पूरा भारत इसमें इन्वॉल्व हुआ था एक तरीके से, ठीक है। तो ये 1930 में स्टार्ट हुई थी और कहाँ से, डांडी से, ठीक है। और डांडी मार्च हुई थी, बाकायदा इन्होंने पदयात्रा, पैदल यात्रा करी थी। और ये मेनली किस लिए थी तो ये भी आपको पता होना चाहिए, सॉल्ट के टैक्स को एबॉलिश करने के लिए थी, ठीक है। सॉल्ट टैक्स के खिलाफ थी, इसके एबॉलिशमेंट के लिए थी कि सॉल्ट पे जो टैक्स लिया जा रहा है उसको एबॉलिश किया जाए, ठीक है। ये इसके लिए थी और इसीलिए क्योंकि सॉल्ट ऐसी चीज थी जो हर एक इंसान यूज करता था, इसीलिए हर एक इंसान गांधी जी के साथ इस मूवमेंट में आके जुड़ गया था, ठीक है। इसके बाद आपसे एक और इंपॉर्टेंट कहा जा सकता है बारडोली, ये भी आप देखेंगे गुजरात में ही है। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों बन जाता है, क्योंकि बारडोली जो सत्याग्रह है उससे रिलेटेड जो पर्सन है, जो पर्सनालिटी है, उनका नाम क्या है, सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं। तो आपसे ये कहा जा सकता है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो सबसे बड़ी कैंपेन रही है वो कौन सी कैंपेन थी, नो टैक्स कैंपेन, मतलब ना टैक्स देने की यहाँ पर बात करी थी सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने, ठीक है। तो ये बारडोली सत्याग्रह है, यहाँ पर इन्होंने सत्याग्रह किया था जिसको कहते हैं बारडोली सत्याग्रह। इसके बारे में भी आपको प्लॉट करना पता होना चाहिए। भी गुजरात में ही है, बिल्कुल साउथ में आप देखेंगे गुजरात के, बिल्कुल महाराष्ट्र से टच हो रहा है, ये महाराष्ट्र है आपका, ये गुजरात है, ठीक है। तो महाराष्ट्र से टच होता आपको बारडोली दिखाई पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको मैच करने को आ सकता है, ठीक है। तो कोई भी अब आपके सामने कोई भी न, मतलब मैप से रिलेटेड क्वेश्चन हिस्ट्री का आएगा तो आई होप आप आसानी से उसको कर सकते हैं। इसके अलावा ज्योग्राफी का भी हम लोग ने बनाया है, उसको आप जाके मैप देख सकते हैं कहाँ पर, अ, किस तरीके से हम लोग ने उसको प्लॉट किया है और अपना रिवीजन अच्छे से कर सकते हैं। Thank you.